नमस्कार बच्चों, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि सर एसआई एसआई के फॉर्म के बारे में तो बता दिया, Computer Operator के बारे में बता दें कि हम कैसे फॉर्म को भरें, कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो जो बच्चे Computer Operator की तैयारी कर रहे हैं और फॉर्म फिल नहीं किए हैं तो इस फॉर्म को ध्यान से देख लीजिएगा कि आपको क्या-क्या जानकारी फॉर्म में फिलअप करना है, कौन सी गलती आपको नहीं करनी है। और चलिए फॉर्म फिल करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं Computer Operator चाहे एसआई एएसआई की, तो Pariksha Plus के द्वारा कोर्स चलाया जा रहा है। आप Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल करके वहां से जुड़ भी सकते हैं। चलिए बात करते हैं सबसे पहले कि जब आप लिंक पर क्लिक करेंगे, ठीक है, सबसे पहले आप जब जाएंगे Computer Operator यहाँ पर दिया गया है। आप देखिए सबसे पहले यहाँ पर, यहाँ पे लिपिक के लिए है, लिंक दिया गया है एसआई एसआई के लिए। और थोड़ा सा ऊपर बढ़ेंगे तो ऑनलाइन आवेदन Uttar Pradesh police operator grade A की लिंक पर क्लिक जैसे करेंगे तो आपके सामने ऐसा एक वेबसाइट आएगा ओपन होके। यहाँ पर आपको देखिए वैकेंसीज के बारे में दिया गया है, कैसे अप्लाई करना है बोला है। पहले आप प्राइमरी रजिस्ट्रेशन करेंगे, फिर लॉगिन और ओटीपी एक्टिवेशन होगा, फिर आपका पेमेंट होगा, photo signature and document upload होगा। फोटो सिग्नेचर होगा, डॉक्यूमेंट में आपका ओ लेवल हो गया, डोमिसाइल सर्टिफिकेट्स हो गए, ठीक है, उसके बाद से आपका <clears throat> जो ग्रेजुएशन वाला है वो, ये सभी जो हैं आपके कहीं ना कहीं जो डॉक्यूमेंट्स आपके हैं वो अपलोड मांग रहा है। तो ये ध्यान रखिएगा, जिनके पास जो सर्टिफिकेट ना है जल्दी से जल्दी बनवा लें, ठीक है। और जो आप यहाँ पे डिटेल भरिएगा रजिस्ट्रेशन के समय, वही सर्टिफिकेट यहाँ अपलोड करिएगा। जैसे अगर हम बात करें यहाँ, जैसे ही आप अप्लाई करोगे यहाँ पर, ठीक है, एक बार मैं आपको पीछे से बता दूं कि ध्यान रखिएगा, यहाँ एप्लीकेशन प्रिंट करने का ऑप्शन दिया गया है कि आप बाद में एप्लीकेशन प्रिंट कर सकते हो, लॉगिन कर सकते हो अगर रजिस्ट्रेशन सिर्फ भूल गए उसके लिए यहाँ पर कई सारे। अगर किसी प्रकार की कोई समस्या आपको आ रही है फॉर्म फिल करने पे, तो ये देखिए फॉर्म से रिलेटेड आपको हेल्प डेस्क नंबर दिया गया है। यहाँ से हेल्प डेस्क नंबर को सुबह 10 बजे से शाम के 6:30 बजे तक कॉल करके पूछ सकते हैं किसी भी समस्या को। यहाँ पर आपको फॉर्म फिल करने में दिक्कत आ रही है तो अब हम लोग यहाँ जैसे अप्लाई ऑनलाइन पर का, काम करेंगे तो आपसे पहला नाम एप्लीकेंट का फर्स्ट नाम, लास्ट नेम, आवेदक का पूरा नाम पूछेगा, फुल नेम पूछेगा। तो यहाँ सिर्फ आपको पहला और लास्ट लिखना है। अगर आपका मिडिल नेम है तो वो आपका जो हाई स्कूल में पूरा नाम है आप यहाँ पर लिख दीजिएगा, हाई स्कूल के मार्कशीट में जो नाम है। और यहाँ सिर्फ आपका पहला नाम और लास्ट नेम, मिडिल नेम नहीं लिखना अगर आपके पास मिडिल नेम है तो, ठीक है।
आप मिडिल नेम के साथ यहाँ पर लिखेंगे जैसा आपके हाई स्कूल का नाम होगा, ये ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ अपना डीओबी सेलेक्ट करेंगे, पिताजी का नाम, मदर का नेम हो जाएगा। फिर यहाँ जेंडर सेलेक्ट करिएगा, मोबाइल नंबर कर, मोबाइल नंबर ध्यान से डालिएगा, किसी को डालने के लिए मत दीजिएगा। फॉर्म अपना खुद फिल करिएगा, साइबर कैफे के जिम्मे छोड़ देंगे तो सब उल्टा सीधा हो जाएगा, ठीक है। मोबाइल नंबर कंफर्मेशन आपसे मांगेगा एक बार कंफर्म करने के लिए। ऐसे ही आपके यहाँ पर देखिए email, Aadhaar card number, email ID वही डालिएगा जो चालू हो आपका, जिस पे आपके ओटीपी वेरिफिकेशन चाहे जो भी मेल हो सके वो आ सके आपके कंफर्मेशन रजिस्ट्रेशन के। ऐसा ना हो कि बंद हुआ मेल आईडी डाल देना, चाहे किसी रिश्तेदार का डाल देना। आप नेशनलिटी चूज करिएगा, यहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपसे पूछेगा तो डोमिसाइल में आप यस करिएगा, अगर बाहर के कैंडिडेट हैं तो नो कर दीजिएगा। यस करने के बाद यहाँ से आपसे रिजर्वेशन के लिए पूछेगा कि आप रिजर्वेशन किस कैटेगरी में आते हैं, तो जो भी आप डालोगे कि हाँ E W S O B C, उसके अकॉर्डिंग आपको बाद में डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका होम डिस्ट्रिक्ट पूछेगा, कौन सी डिस्ट्रिक्ट है, कैटेगरी पूछेगा, सब सेलेक्ट कर लीजिएगा। हाँ, डोमिसाइल अगर आप यहाँ के हो तो, बाहर के हो तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं। हाई स्कूल का आपका बोर्ड का किस सीबीएसई यूपी बोर्ड जिससे भी आप पास किए हो, किस साल पास किए हो, रिजल्ट क्या रहा है आपका, पास फेल, ये ध्यान रखिएगा, ये लगाइएगा, ठीक। अब यहाँ पे हाई स्कूल का भर दिए, अब रोल नंबर भरना है और सर्टिफिकेट नंबर जो आपकी सनद होती है, ठीक है, सनद है आपके पास तो उसका सीरियल नंबर होता है या सर्टिफिकेट नंबर होता है, वो नंबर डाल दीजिएगा। हाँ, नंबर यहाँ सर्टिफिकेट का अगर आपने कहीं भी जैसे एस यू स्लैश ये डाल दिया आपने, ये डाल दिया तो ये सर्टिफिकेट नंबर में नहीं लेगा। अब जैसे क्लिक करोगे only numbers and alphabets are allowed, तो आपको बिना इसके स्पेशल करेक्टर के आपको डालना है। अपना सर्टिफिकेट नंबर में अगर कोई स्पेशल करेक्टर है तो उसको आप हटा दीजिएगा। स्पेशल करेक्टर हटाने के बाद, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था एस I S I में मैक्सिमम चीजें सेम है आपकी, ये ध्यान रखिएगा। कुछ बच्चों के होते हैं जैसे ऐसे लिखा रहता है, कुछ भी लिखा रहा है एस यू दो हज़ार इक्कीस चालीस जीरो छियानवे, तो आप सीधे सीधे यहाँ पर फिल करना एस यू दो हज़ार इक्कीस चालीस जीरो छियानवे, ठीक है। अगर किसी ने सिर्फ लास्ट का भी फिल कर दिया है तो कोई दिक्कत नहीं, उसका भी माना जाएगा, ठीक है। बाकी इसका कोई मतलब नहीं होता, ये यूनिवर्सिटी बताता है, यूनिवर्सिटी का किस साल में आपने पास किया वो बताता है, और ये मेनली आपका सीरियल नंबर होता है, ठीक है। तो ये चीजें आप कर लीजिएगा, उसके बाद से पूरा फिल कर लीजिए तो बेस्ट है, बस ये स्पेशल करेक्टर मत लगाइएगा। अब यहां सबसे ज्यादा कंफ्यूजन हो रही है बच्चों को कि सर हम जब यहां पर आ रहे हैं तो तीन ऑप्शन दे रहा है, एक तो फिजिक्स एंड मैथ वाला, दूसरा अदर्स, दूसरा direct diploma without HSC.
मतलब कि आप जैसे यहां इसको चूज करेंगे विदाउट एचएससी या ट्वेल्थ, मतलब बिना ट्वेल्थ किए अगर आपने डायरेक्ट डिप्लोमा किया है, मेरी बात समझिएगा, अगर आपने बिना ट्वेल्थ किए डायरेक्ट आपने डिप्लोमा किया है तो यहां पर आपके आ जाएगा, यहां चूज करना है ये वाला ऑप्शन, ठीक है, डायरेक्ट डिप्लोमा विदाउट एचएससी, ये ध्यान रखिएगा। बिना आपने ट्वेल्थ किए अगर डिप्लोमा किया है तो आप इसको चूज करिएगा। टेंथ के बाद डायरेक्ट डिप्लोमा में अगर आप गए हो तो आप इसे चूज करना, जैसे पॉलिटेक्निक टेंथ के बाद ही दिया जाता है ना, तो अगर आपने वो चूज किया है तो आप ये चूज करना और इसमें अपना ट्रेड चूज कर लेना, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंफॉर्मेशन, कंप्यूटर। अब कंप्यूटर इंजीनियरिंग, तो कंप्यूटर इंजीनियरिंग साफ है, कंप्यूटर साइंस वाले भर सकते हैं, ये सब चीजें हैं, ये ध्यान रखिएगा, आप सभी भर सकते हो। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग जो है, अब कोई कम, अगर हम कहें इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है, कोई बच्चा डिप्लोमा में इसी किया है तो वो ब्रांच ये ले सकता है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन है तो वो आप इलेक्ट्रॉनिक्स चूज कर सकते हो, ठीक, ये ध्यान रखना बस। अब दूसरा जो ऑप्शन है यहां पर, जब आप फिजिक्स एंड मैथ चूज कर लोगे, मतलब आपके इंटरमीडिएट में फिजिक्स और मैथ आपने पढ़ा है, ये नहीं बोला है कि आपका टेन प्लस, बस आपके इंटरमीडिएट में फिजिक्स और मैथ पढ़ा होना चाहिए। आप एडिशनल सब्जेक्ट पढ़ो उससे कोई मतलब नहीं, बस पढ़ा होना चाहिए, एडिशनल सब्जेक्ट्स में तौर पे भी पढ़े हो तो कोई दिक्कत नहीं। अब जब फिजिक्स एंड मैथ कर लोगे तो इसका मतलब आप इंटरमीडिएट पढ़े हो, तो इंटरमीडिएट के साथ दो आपकी आहारता दी गई है नोटिफिकेशन में। एक आहारता दी गई है कि आप डिप्लोमा हो तो कोई भी ओ लेवल की जरूरत नहीं है, आप समझ रहे हो। इसीलिए जब आप यहां पे डिप्लोमा, डायरेक्ट डिप्लोमा वाला चूज कर रहे हो तो यहां ओ लेवल नहीं आ रहा है, सिर्फ आपका ट्रेड आ रहा है, आप ट्रेड भर के आगे बढ़ सकते हो। लेकिन जब आप टेन प्लस टू यहां पर भरोगे, क्योंकि डिप्लोमा वालों के लिए तो भाई बल्ले बल्ले कोई दिक्कत ही नहीं, कुछ दिमाग ही नहीं लगाना। हाँ, टेन प्लस टू के बाद जैसे ही आप यहां आओगे तो O level certificate DOLET DElEd government वाला आएगा। उसमें बोला था अगर आप टेन प्लस टू फिजिक्स और मैथ आप पढ़े हो तो ये चूज कर लिए, और यहां पर आप ओ लेवल के इक्विवेलेंट, ओ लेवल के इक्विवेलेंट आप यहां पर चीजें डाल सकते हैं जो भी आपने किया हो। आपने बीसीए किया है, आपने पीजीडीसीए किया है, ठीक है, आपने जो भी किया है। लेकिन यहां यह ध्यान रखना बच्चों कि बायोलॉजी वाले नहीं चलेंगे, यहां फिजिक्स और मैथ आपका सब्जेक्ट होना चाहिए।
अब ऐसा नहीं है कि पीसीबी वाले नहीं होते हैं, जैसे सीबीएसई में क्या होता है कि आप एडिशनल सब्जेक्ट ले सकते हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी भी पढ़ सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैथ बायोलॉजी साथ में नहीं चलती है, चलती है, कई जगह चलता है। तो जिसने एडिशनल सब्जेक्ट के तौर पर लिया होगा, वो ट्रेड की बात नहीं किया पीसीबी, बस ये ध्यान रखिएगा कि आपके ट्वेल्थ में फिजिक्स और मैथ होना चाहिए। अगर है तो आप इसको चूज करिए और फिर यहाँ पे आप अपना जो ओ लेवल है उस ओ लेवल के डिग्री भरिए। क्या है इक्विवेलेंट, यहाँ पर जब आप चूज कर लोगे, हाँ यहाँ पे बोला O level certificate and NIELIT, यहाँ आया ना, तो यहाँ डिग्री का नाम आपसे पूछ रहा है, उपाधि डिग्री का नाम, ओ लेवल सर्टिफिकेट, डोएक, नीलेट, गवर्नमेंट पूछ रहा है। तो अब यहाँ पर आप डिग्री का नाम भरिए, यहाँ चूज करने के लिए नहीं आ रहा है, देख रहे हैं, यहाँ पर आपसे चूज करने के लिए नहीं आ रहा है। तो यहाँ आप जो भी होगा, जिससे भी ओ लेवल किए हैं वो डिग्री का नाम भर दीजिए, क्या किए हैं, ओ लेवल किए हैं, डोएक से, नीलेट से क्या, तो वो आप यहाँ भर दीजिए डिग्री का नाम। एक बार इसको रिफ्रेश करके चेक कर लिया जाए कि यहाँ पर एएसआई वाले में आ रहा था, एएसआई वाले में हम लोग जब इस पर सेलेक्ट कर रहे थे तो यहाँ दो ऑप्शन आता था, क्या आता था, दो ऑप्शन आता था। जैसे हमने इसको फिजिक्स और मैथ कर लिया तो यहाँ पर ऑप्शन चूज करने के लिए आता था ओ लेवल या ओ लेवल के इक्विवेलेंट, दो चीजें आती थी, ठीक है। तो नहीं आ रही है तो आप डाल दीजिए यहाँ पर आपका उपाधि का नाम क्या है, डिग्री का नाम क्या है। अगर ओ लेवल है तो ओ लेवल फिल कर दो, ए बी सी ए है, डी सी ए है, P G D C A है, कुछ भी है उसका नाम लिख दो यहाँ पर, ठीक है। एम सी ए है, जो भी आपने किया हो वो आप यहाँ डिग्री का नाम लिख दो जो ओ लेवल के समकक्ष आपके नोटिफिकेशन में दिया गया है। जितने भी डिप्लोमा, एडवांस, फलान दिकान जो भी आपका हो वो सब यहाँ आप जिस जहां से संस्था से किए हैं उस संस्था का नाम जिससे मान्यता प्राप्त हो, ठीक है। जैसे आपका डोएक सोसाइटी नीलेट से मान्यता प्राप्त संस्था है उसका नाम डाल दो। चाहे आपने किसी यूनिवर्सिटी से कोई कोर्स किया है, ठीक है, मान लो आपने बीसीए किया है, एमसीए किया है, बीटेक किया है, ठीक है, आपने इसके बाद बीटेक किया है तो बीटेक सीएस IT branch जो भी हो आप यहाँ बीटेक डाल दो, अपना यूनिवर्सिटी नाम डाल दो, ठीक है, यहाँ पर किस साल पास किए आप और रिजल्ट आपका क्या है वो डाल दो, अपना रोल नंबर डाल दो और अपने मार्कशीट का नंबर डाल दो। अब कहेंगे बच्चे कि सर मेरा मार्कशीट मतलब मेरा सर्टिफिकेट अभी तक नहीं आया, मैंने डिग्री नहीं ली है। डिग्री नहीं लिए हो तो मार्कशीट है आपके पास, मार्कशीट का सीरियल नंबर डाल दो यहाँ पर, सीरियल नंबर हर मार्कशीट में होता है, वो ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये चीजें ध्यान रखिए। मार्कशीट में सबके सीरियल नंबर होता है, ये आप फिल कर दीजिएगा यहाँ पर मार्कशीट का सीरियल नंबर। हाँ, अब सबसे एक सवाल ये आता है कि सर मैंने कर लिया है, मार्कशीट मेरी अभी नहीं आई है, रिजल्ट आ गया है नेट वाला, इंटरनेट वाला मैं पास आउट हो चुका, लेकिन मार्कशीट अभी आने में समय लगेगा।
तो वो क्या करेंगे, तो वो इंटरनेट वाली कॉपी में आपके मार्कशीट का सीरियल नंबर नहीं होता है, तो आप इनरोलमेंट नंबर फिल कर सकते हैं। यहाँ पे अपना इनरोलमेंट नंबर डाल देना, ठीक है, बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में हो जाएगा जो भी होगा। अब यहाँ पर देखो, इस वाले में कंफ्यूजन है कई बच्चों के, बोला है कि क्या आपने दो साल से न्यूनतम आपने सर्विसमैन, एक्स सर्विसमैन हो, आर्मी के लिए किए हो तो आप किए हो तो यस कर लो। आपके पास बी सर्टिफिकेट है एनसीसी का तो वो यस कर लो। अब यहाँ बच्चे कह रहे हैं कि सर हम ओ लेवल किए हैं तो क्या ये आप हम ये करें, इसको ऑन करें। You have a successfully completed computer course on computer hardware या networking duly recognised by UP government. अगर आपने यूपी गवर्नमेंट या किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत कोई भी हार्डवेयर का कोर्स किया है, ठीक है, ये आहारता दी जाएगी, अधिमानी आहारता के तौर पर है, इसका कोई मतलब नहीं है, आप नो भी रख सकते हो। ये जब आपका प्रमोशन और मोशन होता है, जब आपका सिलेक्शन हो जाता है, उस समय ये आहारताएं मान्य होती हैं, अधिमानी आहारताएं। तो यहाँ पर अगर आपने कोई डिप्लोमा हार्डवेयर का किया है, एसी का, और भी कई सारे डिप्लोमा होते हैं, उन सब का किए हो तो वो डाल सकते हो। कंप्यूटर हार्डवेयर से, कंप्यूटर हार्डवेयर चाहिए, बाकी ऐसा नहीं चाहिए। तो कंप्यूटर हार्डवेयर में कई सारे आती हैं, एसी वाला नहीं चाहिए, कंप्यूटर वाला चाहिए, ठीक है। तो कंप्यूटर हार्डवेयर से रिलेटेड या नेटवर्किंग से रिलेटेड जो कंप्यूटर नेटवर्क होते हैं उनसे डिप्लोमा किया तो आप यस करिएगा। अदरवाइज अगर वो लेवल है तो वो लोग मत यस करिएगा, वो तो वहां पे आप फिल कर ही दिए हो, उसको नहीं करना है, इसको नो ही कर दीजिए, वो सही बेस्ट है। फिर अपना एड्रेस एड्रेस फिल करिएगा। एड्रेस फिल करने के बाद प्रीव्यू एंड सबमिट कर दीजिएगा। फिर आपका ओटीपी वेरिफिकेशन होगा, ओटीपी के बाद आपका पेमेंट मांगेगा, पेमेंट के बाद पेमेंट के बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए मांगेगा, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट जो अपलोड करना होगा तो वो जितना भी डॉक्यूमेंट आपने यहां लगाया है, जो जो भी वो चीजें डॉक्यूमेंट वहां अपलोड करना है। सपोज करो आपने यहां पे ओ लेवल लगाया तो ओ लेवल का डॉक्यूमेंट, ओ लेवल के समकक्ष एमसीए, बीसीए, बीटेक लगाए हो तो बीटेक का जो भी यहां पर मार्कशीट का नंबर डाले रहोगे वही मार्कशीट आपको वहां अपलोड करनी है। सर्टिफिकेट हो तो सर्टिफिकेट, इंटरनेट कॉपी है तो इंटरनेट कॉपी ही वहां अपलोड करना, ठीक। अब आते हैं हम लोग यहां पर एक ऑप्शन और है, यहां पर अदर का ऑप्शन है। ये किस लिए काम करेगा? ये उस लिए काम करेगा कि अगर आपने टेन प्लस टू किया है, टेन प्लस टू करने के बाद आपने क्या किया है, डिप्लोमा किया है, आप और ओ लेवल नहीं किए हो, आपने अदर्स पे कर दिया, तो अदर्स का मतलब आप टेन प्लस टू करने के बाद डिप्लोमा किए हो।
आपने इंटरमीडिएट कर लिया और उसके बाद अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप यहां पर क्या कर रहे हो, यहां पर चूज कर लो। जैसे ये अदर ऑप्शन आप लोग अलग तरीके से लेके जा रहे हो, लेकिन बेसिकली इसका मतलब यही है, इसको चूज करोगे जितने भी ग्रेजुएट हो और डिप्लोमा किए हो और फिजिक्स टेन प्लस टू किए हो, तो ये आप पहला ऑप्शन चूज करिएगा, फिजिक्स और मैथ वाला। लेकिन अगर आप टेन प्लस टू के बाद डायरेक्ट डिप्लोमा किए हो, ग्रेजुएशन वग्रेजुएशन नहीं किए हो, चाहे ओ लेवल नहीं किए हो, उसके समकक्ष बीसीए एमसीए बीटेक नहीं किए हो, तो आप इस अदर को चूज करना। आपका ट्वेल्थ भी है और आप पॉलिटेक्निक किए हो, तो आप यहां से ट्वेल्थ करना, पॉलिटेक्निक में जो आपने लिया है वो चूज करना, ठीक है। आपने जो भी ब्रांच आपका है, कंप्यूटर, इंफॉर्मेशन, इलेक्ट्रॉनिक्स, वो चूज करके आप डायरेक्ट फिल कर लेना। ये उन बच्चों के लिए है जो ट्वेल्थ के बाद डिप्लोमा करते हैं। जो अदर का ऑप्शन है वो ट्वेल्थ के बाद डिप्लोमा वालों का है ऑप्शन, ठीक है। ये बात समझ में आ गया। अब ये जो है ये पीसीएम एंड मैथ, ये सब इंटरमीडिएट है ना, तो ये पार्ट इंटरमीडिएट का ही है। अदर में वो आ जाएंगे जो ट्वेल्थ करके डिप्लोमा किए हैं। यहां पे जो आपने पीसीएम ट्वेल्थ किया है, फिजिक्स और मैथ पढ़ा है अपना ट्वेल्थ में, है ना, जैसे, तो वो चीज आप यहां पर भर सकते हो, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। यहां पर जैसे कुछ लोग होते हैं अदर्स में, आपने इंटरमीडिएट जो भी हो, इंटरमीडिएट आप जिससे भी किए हो उससे मतलब है। जैसे क्या होता है कि आप मान लो बायो से ही इंटरमीडिएट कर लिए, मैंने कहा आपने बायो से इंटरमीडिएट कर लिया, मेरी बात ध्यान से सुनना नहीं तो बहुत जिंदगी भर कंफ्यूजन में रहोगे। आपने इंटरमीडिएट बायो से कर लिया, अब मेरी बात सुनो, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बायो से इंटरमीडिएट किए हैं, पीसीबी से इंटरमीडिएट किए हैं, है ना, चाहे आर्ट से किए हो, जिससे भी किए हो। इंटरमीडिएट मतलब टेन प्लस टू जो है आपने आर्ट साइंस से कर लिया, कॉमर्स साइंस से कर लिया, मेरी बात ध्यान देनी है, है ना। लेकिन आपने टेंथ के बेसिस पर, आपने, है ना, यहां पर टेंथ के बेसिस पर डिप्लोमा कर रखा हो, आपने टेंथ के बेसिस पर डिप्लोमा कर रखा है, आप ट्वेल्थ हो, आप ट्वेल्थ पास हो, लेकिन आपके पास सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है, लेकिन आपने डिप्लोमा कर रखा है। डिप्लोमा किसके बेसिस पर किया? ट्वेल्थ के बेसिस पर नहीं किया, आपने ट्वेल्थ के बेसिस पर डिप्लोमा नहीं किया, आपने किसके बेसिस पर डिप्लोमा किया? आपने टेंथ के बेसिस पर डिप्लोमा किया।
ठीक है, टेंथ के बेसिस पर डिप्लोमा किया, तब उसके लिए दिया गया है ये ऑप्शन आप यहां पर रख सकते हो। ठीक है, आप यहां पे चूज कर लोगे यहां से, तो बात वही हुई, आप डिप्लोमा हो तो वो ये चीज कोई मायने नहीं रखेगी, आपका है चाहे ना है, इंटरमीडिएट है या नहीं है। इसीलिए यहाँ अदर ऑप्शन दिया है। अदर ऑप्शन उनके लिए है कि जो इंटरमीडिएट के साथ डिप्लोमा किए हैं तो वो चूज कर लें, या इंटरमीडिएट उनका नहीं है उस ट्रेड से और वो डिप्लोमा किए हैं टेंथ के बेसिस पर आके, ठीक है, तो वो उसके अकॉर्डिंग चल सकते हैं। और जिन्होंने ट्वेल्थ किया ही नहीं वो डायरेक्ट ये चूज कर लें कि हमने ट्वेल्थ किया ही नहीं, अगर आपने ट्वेल्थ किया है तो इसको रख लो भला ही, इसीलिए अदर का ऑप्शन दिया गया है। और आपने एडमिशन डिप्लोमा में लिया है टेंथ के बेसिस पर, तो इनमें से ट्रेड आप सेलेक्ट करके चीजों को कर सकते हैं, भर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। ठीक, अब आपकी मैक्सिमम कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा, क्योंकि जो पॉलिटेक्निक डिप्लोमा है टेंथ के बाद भी होता है, आप सब जानते हो, और ट्वेल्थ के बाद भी होता है, हाँ होता है। तो जाहिर सी बात है अगर आपने ट्वेल्थ किया है तो आप ट्वेल्थ के बाद कर लो। मेनली ये डिप्लोमा के लिए कंफ्यूजन है और किसी के लिए नहीं। बाकी आप हायर एजुकेशन लिए हो, डिप्लोमा उप्लोमा वाले नहीं हो, तो आप जाहिर सी बात है इंटरमीडिएट किए हो फिजिक्स और मैथ से। जब फिजिक्स और मैथ से इंटरमीडिएट जो हायर एजुकेशन होंगे बिना डिप्लोमा वाले नहीं होंगे, तो उनको वही चूज करना पड़ेगा, वो अदर चूज कर ही नहीं सकते क्योंकि यहाँ डिप्लोमा आएगा डायरेक्ट। तो इसीलिए वो फिजिक्स मैथ ही चूज करेंगे कि उन्होंने इंटरमीडिएट में फिजिक्स मैथ पढ़ा है, ठीक, वो और चीजें नहीं पढ़े हैं इंटरमीडिएट में। अगर उनका इंटरमीडिएट में और कुछ चीजें हैं तो उसका मतलब उनके साथ डिप्लोमा होना चाहिए उस ट्रेड का, इलेक्ट्रॉनिक्स वाला, ठीक है, टेंथ के बेसिस पर वो तीन साल का डिप्लोमा किए हो, ठीक, अब समझ में आ गया होगा। तो अब यहां पे आप बीसीए, एमसीए, बीटेक कुछ भी भरना है भर दीजिए। ओ लेवल के इक्विवेलेंट एडीसीए, डीसीए गवर्नमेंट से किए हो, किसी यूनिवर्सिटी से किए हो, वो आप सभी डायरेक्ट यहां पर फिल करके आप लास्ट में उसका डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। अंत में फिर फॉर्म आपका फिल हो जाएगा। आपका हो सकता है कि मैक्सिमम डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी अभी भी दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं वीडियो के कमेंट बॉक्स में, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके समस्याओं का समाधान किया जाए। और भी कोई दिक्कत हो सकती है तो आप एक बार हमें इस नंबर पे ज़रूर फ़ोन कर दीजिएगा। आपकी समस्याओं को फॉर्म भरते समय अगर कोई समस्या हो रही है तो इस पे आप फ़ोन कर दीजिए, इक्यानवे उनतीस उनहत्तर सत्तर अस्सी पे कर दीजिए। इन दोनों नंबर पे आप फॉर्म फिल करने से पहले फ़ोन करके आप जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको फॉर्म फिल करने में कोई टेक्निकल इशू आ रहा है तो वेबसाइट पर टेक्निकल हेल्प का नंबर दिया गया है यूपीपीआरपीबी का, उनको फोन करके तंग कर सकते हो, ठीक है। बाकी जो बच्चे कोर्स से जुड़ना चाहते हैं Pariksha Plus एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लें। जो आप तैयारी करना चाहते हो Computer Operator की, तो Pariksha Plus पर इसका कोर्स चल रहा है, सात सौ निन्यानवे रुपये का कोर्स है, इसमें हम फुल तैयारी आपका करा रहे हैं। अगर आपको Computer Operator का लेना है तो Computer Operator का जो बैच है वो सात सौ निन्यानवे रुपये का है, और एसआई एएसआई का लेना है तो ये भी सात सौ निन्यानवे का है। अगर दोनों का कॉम्बो लेना है, कॉम्बो लेना है तो ये आपका ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये में। और जिनको सिर्फ कंप्यूटर पढ़ना है, सिर्फ कंप्यूटर पढ़ना है तो वो चार सौ निन्यानवे रुपये में कंप्यूटर पढ़ सकते हैं। ये सभी ऑप्शंस आपके Pariksha Plus एप्लीकेशन पर अवेलेबल हैं, आप जाके जल्दी से एडमिशन ले सकते हैं। क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, यूट्यूब पे आप डेमो देख सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।